Hello students, good morning. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे how to write a letter to editor. एक एडिटर को हम पत्र कैसे लिखते हैं। एडिटर जिसको हम संपादक कहते हैं, उसको हम पत्र कैसे लिखेंगे। वैसे हम एडिटर को पत्र किसी भी विषय पर लिख सकते हैं, परंतु मोस्टली ये किसी प्रॉब्लम को हाईलाइट करने के लिए होते हैं, जैसे कि problem of water, electricity, noise pollution, road problem, speed break breakers. ये ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, ऐसे कुछ इश्यूज होते हैं जो हम न्यूज़पेपर के संपादक के माध्यम से अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हैं। लेकिन इतने सारे हमारे सामने होते हैं कि हम याद किस किस को करें। तो मैंने आज की वीडियो में एक ऐसा फॉर्मेट, एक ऐसा सैंपल तैयार किया है जिससे आपको एडिटर लेटर लिखने में बहुत हेल्प मिल जाएगी। यदि आप इस फॉर्मेट को एजिट भी, भी लिख देते हो तो भी आपको एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आप इस लेटर में ले सकते हो। और मैंने प्रयास किया है कि एक ही फॉर्मेट में सभी प्रकार के जो लेटर टू एडिटर होते हैं उनको सोल्व करने का मैंने प्रयास किया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हो कि सबसे पहले हम अपना एड्रेस लिखते हैं। मीन्स सबसे पहले जो पत्र लिखता है, राइटर्स एड्रेस या सेंडर्स एड्रेस, सबसे पहले हम उसका एड्रेस लिखते हैं। यदि हमारी स्टेटमेंट में कोई एड्रेस गिवन है तो हमें वही लिखना होगा, अदरवाइज हम कोई काल्पनिक लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मान लीजिए हमने लिखा 549 सेक्टर 4 रोहिणी न्यू दिल्ली, और उसके बाद हमने लिखना तारीख 31 मार्च 2021। अब देखिए, आप इसको ऐसे डेट लिखने का कोई एक मैनर होता है, एक वे होता है, उसी तरीके से आपको लिखना है। आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते हो। ये जो पैटर्न है आपका वो रॉन्ग है। आपको ऐसे लिखना है 31 मार्च 2021, या आप ऐसे लिख सकते हो मार्च 31 2021। और उसके बाद आपने जिसको पत्र लिखा है, मीन्स जिसको आपने रिसीवर एड्रेस, उसके बाद आपका रिसीवर एड्रेस आता है। सबसे पहले राइटर्स एड्रेस, सेंडर्स एड्रेस, उसके बाद रिसीवर एड्रेस कि आपने पत्र किसको लिखा है। जैसे हम तो आज किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, एडिटर लेटर्स, तो हम अपना पत्र भी एडिटर को लिखेंगे, द एडिटर। फिर उसके बाद वो एडिटर किस न्यूज़पेपर का है, द टाइम्स ऑफ इंडिया है, द इंडियन एक्सप्रेस है या द ट्रिब्यून है, तो हमने तो यहाँ पे द ट्रिब्यून इस अखबार का नाम लिखा है। ये कहाँ से पब्लिश होता है, उसके बाद न्यू दिल्ली से है, चंडीगढ़ से है। फिर उसके बाद आपने सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट जो आपका होता है problem of, problem of water है, पुअर वाटर सप्लाई है, या प्रॉब्लम ऑफ रोड है, या स्पीड ब्रेकर है, या इलेक्ट्रिसिटी है। यहाँ भी आप अपनी प्रॉब्लम को हाईलाइट कर देना। जो भी आपकी प्रॉब्लम है, मान लीजिए लाउड स्पीकर की है तो problem of loud speaker, noise pollution की है तो problem of noise pollution, poor water supply है तो problem of poor water supply. यहाँ पे आपने उस प्रॉब्लम को हाईलाइट करना है। उसके बाद आप सैल्यूटेशन कैसे करते हो, डियर सर या रिस्पेक्टेड सर, आप कुछ भी आप लिख सकते हो, डियर सर या रिस्पेक्टेड सर। फिर स्टार्ट कैसे करना है, क्या फॉर्मेट है, through the column of your reputed newspaper, आपके रेपुटेड न्यूज़पेपर के कॉलम के माध्यम से I would like to draw the attention of the concerned authorities regarding the problem of dash. तो मैं आपके इस अखबार के कॉलम के माध्यम से जो भी इनसे कंसर्न्ड अथॉरिटीज अधिकारी है, मैं उनका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। आपके न्यूज़, एक रेपुटेड न्यूज़पेपर के कॉलम के माध्यम से मैं उन अधिकारियों का, संबंधित अधिकारियों का इस प्रॉब्लम के प्रति ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। कौन सी प्रॉब्लम? प्रॉब्लम ऑफ यहाँ पे जो भी गिवन है, प्रॉब्लम ऑफ लाउड स्पीकर है तो यहाँ पे आप प्रॉब्लम जो आपने सब्जेक्ट में मेंशन की है, जो ऊपर गिवन है स्टेटमेंट, वही आपको लिखनी है। प्रॉब्लम ऑफ स्पीड ब्रेकर है तो यहाँ पे आप प्रॉब्लम ऑफ स्पीड ब्रेकर लिख देना। प्रॉब्लम ऑफ ओपन डिस्पेंसरी है तो यहाँ पे आप प्रॉब्लम ऑफ ओपन डिस्पेंसरी लिख देना। तो यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम है आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे हाईलाइट कर देना। फिर उसके बाद आपने लिखना है I am residence of, मैं रेजिडेंस हूँ, जहाँ भी आपने लिखा हुआ है, मान लीजिए जनता कॉलोनी, ऊपर आपने एड्रेस में गिवन है तो यहाँ पे लिख देना I am residence of Janta colony. Premnagar है तो यहाँ I am residence of Premnagar. जो भी जहाँ भी रेजिडेंस है, आपने जो अपने अपना जो ऊपर सेल्फ एड्रेस लिखा है, जो सेंडर्स एड्रेस है, उसका उसका जो प्लेस है उसको यहाँ पे आप मेंशन कर देना। फिर उसके बाद आपको लिखना है more than ten thousand people are living here, हमारे इस इलाके में लगभग दस हज़ार से ज़्यादा लोग यहाँ पर रह रहे हैं। Everyone is struggling with this problem, हर कोई इस समस्या से जूझ रहा है, हर कोई इस समस्या से पीड़ित है। कौन सी समस्या, मान लीजिए यहाँ पे problem of poor water supply है तो यहाँ पे सभी हर कोई इस पानी की समस्या से पीड़ित है। This problem is increasing day by day, जो पानी की समस्या है या लाउड स्पीकर की है या स्पीड ब्रेकर की है, वो प्रॉब्लम दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और it is very big and serious problem, और ये समस्या बहुत ही बड़ी है और गंभीर बन चुकी है। उसके बाद आपने लिखना है we have written many letters to the concerned authorities. और इससे पहले आप ना यहाँ पे इसमें और उससे रिलेटेड, उस प्रॉब्लम से रिलेटेड आप अगर आप तीन चार लाइनें आप लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो। तो we have written many letters to the concerned authorities, और हम ये भी बताते हैं कि हमने बहुत से संबंधित अधिकारियों के हमने पत्र लिखा है, but they have neither replied nor taken any hard and active active action yet, लेकिन उन्होंने अभी तक न तो कोई जवाब दिया है और न ही कोई विशेष सख्त कदम अभी तक उठाया है इस समस्या के प्रति। देयरफॉर इसीलिए I request you to highlight the issue in your reputed newspaper, इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अनुरोध करता हूँ कि जो ये इश्यू है, जो ये प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को आप हाईलाइट कीजिए अपने न्यूज़पेपर में एंड जनरेट पब्लिक इंटरेस्ट, ताकि लोगों का इंटरेस्ट बढ़े, लोगों को अपनी उस प्रॉब्लम के बारे में पता चले। Sir it is a matter of public health and safety, sir जी एक पब्लिक की हेल्थ का और सेफ्टी का मामला है, उम्मीद करेंगे कि आप एक फेवरेबल एक्शन हमारे लिए लोगे, हमारे इस प्रॉब्लम को अपने इस न्यूज़पेपर में ज़रूर हाईलाइट करोगे। फिर आप लिखना होपिंग फॉर क्विक एक्शन, उम्मीद करते हैं कि आप जो एक्शन लोगे वो बहुत ही जल्दी आप एक्शन लोगे। उसके बाद आपने लिखना थैंकिंग यू, आप धन्यवाद आप उसको करोगे। उसके बाद आप लिखते हो your sincerely या फेथफुली, आप कुछ भी लिख सकते हो, your sincerely या फेथफुली। फिर उसके बाद उस राइटर, उस पत्र लिखने वाले का नाम, सिग्नेचर, मीन्स आप यहाँ पे लिखोगे, मान लीजिए ऊपर गिवन है मोहित है, मोहित ने पत्र लिखा या मोना, लड़की है तो मोना लिखेंगे और लड़के हैं तो मोहित लिखेंगे। ऊपर गिवन है मोहित और मोना तो आपने वही रेफर करना है। अगर ऊपर नहीं गिवन है तो आप कोई भी अपना नाम लिख सकते हो, या फिर यहाँ पे आप एक्स वाई जेड भी आप लिख सकते हो। लेकिन अच्छा ये रहता है कि आप कोई नेम मेंशन करो, वही नेम मेंशन करना है जो गिवन है। अगर नहीं है तो आप फिर आप कोई काल्पनिक लिख सकते हो। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Have a nice day. Thank you very much.